दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप angel one में अपना फ्री में demat account कैसे आप ओपन कर सकते हो, क्योंकि अगर आप share market, mutual fund, SIP अगर शुरू करना चाहते हो या फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेडिंग शुरू करना चाहते हो तो इन सब में इन्वेस्टमेंट के लिए आपके पास एक demat account होना चाहिए। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कंप्लीट प्रोसेस में कैसे आप अपना angel one में फ्री में अकाउंट ओपन कर सकते हो बस कुछ ही मिनटों में। अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस काफी सिंपल है, वीडियो में आपको पूरे लास्ट तक बने रहना है, वीडियो के किसी भी पार्ट को आपको स्किप नहीं करना है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
angel one में अकाउंट ओपनिंग के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। उस लिंक के थ्रू आपको एंजल अकाउंट ओपनिंग के वेबसाइट पे आ जाना है। फिर आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर जैसे फिल करोगे उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे वन टाइम पासवर्ड आएगा। सिंपली आपको यहाँ पे ओटीपी नंबर फिल करना है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको एक रेफरल कोड का ऑप्शन आएगा जिसमें कि आपको मेरा रेफरल यूज़ करना है। वीडियो के स्क्रीन पे आपको रेफरल कोड दिख रहा होगा, सिंपली आपको ये रेफरल कोड फिल करके आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करना है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नेम फिल करना है, जैसा आधार कार्ड में नाम होगा बिल्कुल वैसा ही नाम आपको फिल करना है। नाम फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी ऐड करना है। मैनुअली आप यहाँ से ईमेल आईडी फिल करके भी ऐड कर सकते हो या डायरेक्टली गूगल अकाउंट से साइन इन करना है तो सिंपली आपको यहाँ पे कंटिन्यू विद गूगल वाले ऑप्शन पे टैप करना है और अपना ईमेल आईडी आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड डिटेल्स फिल करना है। अपना यहाँ पर आपको पैन कार्ड नंबर फिल करके आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे DigiLocker के माध्यम से केवाईसी करना है। DigiLocker से केवाईसी करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर आई कंसेंट देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑथेंटिकेट आधार पे टैप करना है। फिर यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर और जैसा कैप्चा दिया गया है बिल्कुल वही कैप्चा आपको फिल करना है। कैप्चा अगर आपको समझ में नहीं आता है तो दूसरा कैप्चा के लिए सिंपली आपको यहाँ पे ट्राई अनदर पे टैप करना है। आधार और कैप्चा फिल करने के बाद सिंपली आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। अब उसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पे वन टाइम वेरिफिकेशन कोड आएगा। सिंपली आपको यहाँ पे ओटीपी नंबर फिल करके कंटिन्यू पे टैप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे DigiLocker का सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन नंबर फिल करना है। या DigiLocker पे आपने कभी अकाउंट बनाया ही नहीं, इस पर अकाउंट कैसे बनाया जाता है इस पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है। वो वीडियो अगर आपको देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक और ऊपर आई बटन में आपको लिंक पिन कर दूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को भी देख सकते हो। अगर आप अपने DigiLocker का सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन नंबर भूल गए तो इसे पता करने के लिए सिंपली आप यहाँ पे फॉरगेट सिक्योरिटी पिन में भी आ सकते हो और अपना डिटेल्स फिल करके आप अपने पिन को फॉरगेट कर सकते हो। तो यहाँ पे अपना सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन नंबर फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अलाउ पे टैप करना है। फिर आपका जो डॉक्यूमेंट होगा DigiLocker से वो फेच हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड करना है। बैंक अकाउंट आपको इसलिए ऐड करना है जो भी आप फंड में पैसा ऐड करोगे या फिर आप फंड से पैसा रिलीज करोगे, जो आपने बैंक अकाउंट ऐड किया होगा उसमें आपका जो अमाउंट होगा डायरेक्ट वो ट्रांसफर हो जाएगा। अपना यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर आपको फिल करना है। उसके बाद दोबारा आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे फिल करना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे अपना आईएफएससी कोड फिल करना है। आईएफएससी कोड आपके बैंक अकाउंट के स्टेटमेंट में आपको मिल जाएगा।
या आपके बैंक के पासबुक में फ्रंट पेज में आपको IFSC code, bank account number आपको वहां पे मिल जाएगा। तो अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स फिल करके आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको केवाईसी वेरिफिकेशन के लिए अपना फोटो अपलोड करना है, अपना एक सेल्फी आपको कैप्चर करना है। सेल्फी कैप्चर करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक सेल्फी वाले ऑप्शन पे टैप करना है। सर्कल के अंदर ही आपको अपना पूरा फेस रखना है। फोटो आपका यहाँ पे पूरा क्लियरेंस होना चाहिए, कोई भी आपको यहाँ पे टोपी, मास्क या फिर चश्मा नहीं पहनना है। सिंपली यहाँ से आपको अपना फोटो कैप्चर कर लेना है। फोटो अगर आपका सही से कैप्चर नहीं हुआ है तो आप यहाँ पे ट्राई अगेन पे टैप करके दोबारा से फोटो क्लिक कर सकते हो। सही फोटो आने के बाद आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सिस्टम की तरफ से एक जनरेटेड सिग्नेचर मिल जाएगा। अगर आप चाहते हो कि अपना साइन बनाना तो यहाँ पर आपको साइन मैनुअली वाले ऑप्शन पे आ जाना है और अपना एक साइन आपको बना लेना है। फिर यहाँ पर आपको ये दोनों बॉक्स को चेक करके रखना है। पॉलिटिकली आपका कोई भी रिलेशन नहीं है, सिंपली आपको यहाँ पे ये बॉक्स को चेक करके रखना है। आप इंडियन रेसिडेंट हो, यहाँ पर आपको एग्री करना है। उसके बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। अगर आप future and option currency commodities में अगर आप इन्वेस्ट शुरू करना चाहते हो तो इसके लिए आपको अपने बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट आपको अपलोड करना होगा। सिक्स मंथ का आपका स्टेटमेंट आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। अपने अकाउंट का स्टेटमेंट आप यहाँ पे डिजिटली अपलोड कर सकते हो। अपना बैंक अकाउंट का यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करना है और जो आपका बैंक है सिंपली यहाँ पर आपको बैंक चूज करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे वन टाइम पासवर्ड जाएगा, सिंपली ओटीपी नंबर फिल करके अपना सिक्स मंथ का बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट यहाँ पे अपलोड कर देना है। या ये ऑप्शन आप स्किप भी कर सकते हो, बाद में भी आप यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट अपलोड कर सकते हो। तो सिंपली उसके बाद आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन में आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना एनुअल इनकम फिल करना है, जो भी आपका सालाना कमाई होगा सिंपली आपको यहाँ पे वो रेंज चूज कर लेना है। दिए गए रेंज में से आपको चूज करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। फिर यहाँ पर अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप आपको चूज करना है। अगर आप गवर्नमेंट सर्विस करते हो तो आपको गवर्नमेंट वाले ऑप्शन को चूज करना है। किसी प्राइवेट कंपनी में आप जॉब करते हो तो आपको यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर वाले ऑप्शन को चूज करना है। खुद का कोई बिजनेस है तो आपको यहाँ पे बिजनेस वाले ऑप्शन को चूज करना है। या अगर आप स्टूडेंट हो तो आपको यहाँ पे सिंपली अदर्स वाले ऑप्शन में आ जाना है। और यहाँ पर आपको ये वाले ऑप्शन को भी चेक करके रखना है, demat debit pledge instructions. Simply आपको ये वाले बॉक्स को चेक करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एडिशनल डिटेल्स दिख जाएगा। आपका यहाँ पे फादर्स नेम दिख जाएगा। आपका क्या जेंडर है सिंपली आपको यहाँ से अपना जेंडर चूज कर लेना है। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है, अगर आप सिंगल हो या फिर मैरिड हो तो यहाँ से सिंपली अपने अकॉर्डिंग मैरिटल स्टेटस चूज कर लेना है। angel one में अनयूज्ड फंड को आप कितने दिनों में सेटलमेंट करना चाहते हो सिंपली यहाँ से आपको डेज चूज कर लेना है। अपने फंड को आप कितने दिनों बाद आप सेटलमेंट करना चाहते हो सिंपली यहाँ से आपको डेज चूज कर लेना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करना है। अब demat account में ओपनिंग करने के लिए आपको यहाँ पे नॉमिनी ऐड करना ही होगा। तीन नॉमिनी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। नॉमिनी आपको यहाँ पर इसलिए ऐड करना है इनकेस फ्यूचर में अगर आपको कुछ हो जाता है तो आपके फंड्स में जितना भी अमाउंट होगा आपके बाद उस फंड्स में जितना भी अमाउंट होगा उसे दिया जाएगा। तो इसलिए आपको यहाँ पे नॉमिनी ऐड कर लेना है। हालांकि आप इसे बाद में भी ऐड कर सकते हो। नॉमिनी के साथ कैसा रिलेशन है, नॉमिनी का नाम, उसके बाद PAN number, date of birth और उसके बाद यहाँ पर आपको शेयर परसेंटेज फिल करना है। फंड्स के अकॉर्डिंग कितना हिस्सा आप उसे शेयर करना चाहते हो, सिंपली ये सारा डिटेल्स फिल करके आपको सेव नॉमिनी पे टैप कर देना है। इस तरीके से आपको नॉमिनी ऐड कर लेना है।
उसके बाद यहाँ पर आपके सामने angel one का जो demat account का कंप्लीट फॉर्म आपके सामने ओपन हो जाएगा। इस डॉक्यूमेंट में आपको डिजिटली साइन करना है, तो साइन करने के लिए सिंपली आपको साइन योर डॉक्यूमेंट पे टैप करना है। यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर या फिर वर्चुअल आईडी फिल कर सकते हो। जो टर्म्स कंडीशन है उसे एक्सेप्ट करके आपको सेंड ओटीपी पे टैप करना है। यहाँ पर आपको ओटीपी नंबर फिल करके आपको वेरीफाई ओटीपी पे टैप करना है। उसके बाद जो आपका डॉक्यूमेंट होगा वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। थ्री वर्किंग डेज के अंदर आपका angel one account जो है demat account वो एक्टिवेट हो जाएगा। ईमेल या फिर एसएमएस के थ्रू आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा कि आपका angel one demat account activate हो गया है। अब ट्रेडिंग शुरू करने के लिए आपको अपने फोन में angel one एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। angel one एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लिंक के थ्रू अपने फोन में angel one एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद सारे परमिशंस को आपको अलाउ करना है। यहाँ पर आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे टैप करना है और अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर फिल करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। फिर यहाँ पर आपको परमिशंस ग्रांट करना है। ओटीपी नंबर फिल करके आपको नेक्स्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर सिक्योरिटी के लिए आपको पासवर्ड सेट करना होगा। मे भी हो सकता है कि मेरा यहाँ पर स्क्रीन आपको यहाँ पे ब्लैक शो हो रहा होगा, तो यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड सेट कर लेना है। angel one एप्लीकेशन को ओपन करने के लिए यहाँ पे आपको एक पिन सेट करना होगा। फोर डिजिट का आपको यहाँ पे पिन बना लेना है। जब भी आप angel one एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो सिंपली अपना पिन नंबर फिल करके आप ओपन कर सकते हो। अब आप angel one account में लॉगिन हो जाओगे। अब यहाँ से आप angel one में ट्रेडिंग शुरू कर सकते हो। फंड में अगर आपको पैसा ऐड करना हुआ तो सिंपली यहाँ पर आपको ऐड फंड्स में आ जाना है और अपने बैंक अकाउंट के थ्रू आप यहाँ पे फंड में पैसा ऐड कर सकते हो। आई होप सो वीडियो में आपको समझ में आ गया हो कि angel one में अपना demat account कैसे एक्टिवेट किया जाता है। अगर वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। ये वीडियो अगर आपके लिए इन्फॉर्मेटिव हुआ तो वीडियो को लाइक करें एंड दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें।